आज मैं इस बारे में बात करना चाहूँगा कि आपका सलाहकार कौन है। मुझे आशा है कि आज आप सभी को इस प्रश्न का स्पष्ट उत्तर प्राप्त होगा। आइए एक सलाहकार की परिभाषा पर एक नज़र डालें। जैसा कि हम देख सकते हैं, सलाहकार शब्द की मूल परिभाषा एक अनुभवी परामर्शदाता है। इसके समानार्थक शब्दों के माध्यम से हम समझ सकते हैं कि एक सलाहकार की भूमिका क्या है। एक सलाहकार एक परामर्शदाता, एक मार्गदर्शक या एक शिक्षक होता है। अब आइए विचार करें कि हमारे पास एक सलाहकार क्यों होना चाहिए। एक सलाहकार एक परामर्शदाता है। एक परामर्शदाता वो व्यक्ति होता है जो किसी की मदद करता है, है ना? कोई फर्क नहीं पड़ता कि अनुशासन क्या है, सलाहकार की भूमिका सफल होने के लिए सलाह लेने वाले की सहायता करना है। आपके जीवन में क्या आप किसी और से सहायता प्राप्त किए बिना सब कुछ अच्छी तरह से कर सकते हैं? कोई नहीं कर सकता, है ना? जब हम अपने जीवन को पीछे मुड़कर देखते हैं तो हमें पता चलता है कि आज हम जहां हैं वहां पहुंचने के लिए हमें कई बार एक सलाहकार से मदद मिली। कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है जो सलाहकार की सहायता के बिना सफल हुआ हो। आपकी सफलता मुख्य रूप से दो कारकों पर निर्भर करती है। पहला, सलाह की उत्तमता, और दूसरा, सलाहकार की सलाह का पालन करने के लिए आपकी उत्तेजना। आपकी प्रेरणा चाहे जो भी हो, आपके परिणाम केवल उतने ही उच्च होंगे जितनी अच्छी सलाह का आप पालन करेंगे। इसलिए हम आसानी से समझ सकते हैं कि हमारी सफलता का एक बड़ा हिस्सा इस बात पर निर्भर करता है कि हमारे सलाहकार कौन है। ऐसे कई लोगों के उदाहरण हैं जो विशेष सलाहकारों की मदद से सफल हुए। आज मैं आपको तीन उदाहरण दूंगा। सबसे पहले मैं मार्क जुकरबर्ग के बारे में चर्चा करना चाहूंगा। उन्होंने एप्पल के संस्थापक स्टीव जॉब्स का उल्लेख अपने सलाहकार में से एक के रूप में किया। एक और उदाहरण बिल गेट्स है। उनके सलाहकार में से एक वॉरेन बफे थे। दिलचस्प बात यह है कि उनकी माता ने ही उन्हें पहली बार अपने सलाहकार से मिलने में मदद की थी। अब आइए एक पूरे राष्ट्र अमेरिका के उदाहरण पर एक नज़र डालें। आज अमेरिका, जिसकी स्थापना 1776 में हुई थी, दुनिया भर में सबसे बड़ी आर्थिक और सैन्य शक्ति है। 250 से कम वर्षों में अमेरिका सबसे शक्तिशाली देश कैसे बन सकता है? प्रत्येक देश की नींव उसका संविधान होता है। जबकि अमेरिका की सफलता के लिए अलग अलग कारक हो सकते हैं, लेकिन संविधान एक प्राथमिक कारक था। संविधान को ये सुनिश्चित करना था कि कई अलग अलग पृष्ठभूमि, संस्कृतियों और धर्मों के नागरिक होने के बावजूद अमेरिका अच्छी तरह से एकजुट हो।
संस्थापक पिताओं ने खुद से पूछा, हम इतनी विभिन्नता वाले देश का विकास कैसे कर सकते हैं? ब्रिटिश संग्रहालय में एक कलाकृति से यह जानकारी मिलती है कि संस्थापक पिताओं को किसने प्रभावित किया था। यह साइरस सिलेंडर था। ब्रिटिश संग्रहालय के निदेशक नील मैग्रेगर ने समझाया कि संस्थापक पिता फारस के राजा कुसरू से प्रभावित थे। उसने कई अलग अलग प्रकार के लोगों और संस्कृतियों पर सफलतापूर्वक शासन किया। इस वजह से जब अमेरिका सोच रहा था कि वे एक बहुसांस्कृतिक राज्य पर कैसे शासन कर सकते हैं, तो थॉमस जेफरसन ने प्रेरणा के लिए कुसरू की ओर देखा। उसने अपने पोते को राजा कुसरू के कार्यों का अध्ययन करने का भी आदेश दिया। राजा क्रूसू ने उस संविधान को प्रेरित किया जिस पर अमेरिका की नींव रखी गई। आमतौर पर जब कोई राजा किसी राज्य पर विजय प्राप्त करता है तो वो आमतौर पर जय प्राप्त किए लोगों पर नियंत्रण करता है और उन्हें अपने लिए काम करवाता है। लेकिन कुसरू पूरी तरह से अलग था। इसराइलियों को, जिन्हें बेबीलोन द्वारा सताया गया था, कुसरू ने मुक्त कराया और उन्हें अपने स्वदेश में लौटने की अनुमति दी। उन्होंने न केवल कुसरू से यरूशलेम में अपने परमेश्वर के मंदिर के पुनर्निर्माण के लिए एक घोषणा प्राप्त की, बल्कि सहायता सामग्री भी प्राप्त की। कुसरू इस निर्णय पर स्वयं नहीं आया। उसके पास भी एक सलाहकार था। मैं तेरे आगे आगे चलूँगा। मैं ही ने उस पुरुष को उभारा है और मैं उसके सब मार्गों को सीधा करूँगा। वह मेरे नगर को फिर बसाएगा और मेरे बंदियों को बिना दाम या बदला लिए छोड़ देगा। यशायाह की यह भविष्यवाणी कुसरू द्वारा बेबीलोन पर विजय प्राप्त करने से लगभग 170 साल पहले की गई थी। सर्वशक्तिमान परमेश्वर के पास न केवल बहुत अधिक अनुभव है, जो प्रत्येक अच्छे सलाहकार के पास होना चाहिए, बल्कि वे भविष्य को पहले से देख भी सकते हैं। हम आसानी से समझ सकते हैं कि परमेश्वर एक उत्कृष्ट सलाहकार हैं, है ना? वो परमेश्वर ही थे जिन्होंने कुसरू को इसराइलियों को स्वतंत्र करने और यरूशलेम के मंदिर का पुनर्निर्माण करने का आदेश दिया था। इसलिए कुसरू एक अनोखा राजा था, जो संयुक्त राज्य अमेरिका के संस्थापक पिताओं के लिए एक प्रेरणा के रूप में इतिहास में जाना गया। अब आइए देखें कि चर्च ऑफ गॉड का सलाहकार कौन है। ईसाई धर्म, जो दुनिया भर में फैल चुका है, अब नाटकीय रूप से घट रहा है। उदाहरण के लिए, यूरोप अपनी व्यापक ईसाई पृष्ठभूमि के लिए जाना जाता है, लेकिन यहाँ तक कि यूरोपीय धर्मशास्त्री भी अब ईसाई धर्म के पतन का अध्ययन कर रहे हैं। The guardian के एक लेख में धर्मशास्त्र के एक प्रोफेसर स्टीफन बुलिवेंट ने कहा, ईसाई धर्म एक अभाव के रूप में समाप्त हो गया है और शायद हमेशा के लिए समाप्त हो गया है।
ये घटना दुनिया भर में ईसाई धर्म में हो रही है। कोई कह सकता है कि ईसाई धर्म अब सफल नहीं रहा। इसके बावजूद चर्च ऑफ गॉड वर्ल्ड मिशन सोसाइटी का विकास जारी है। उनके स्वयंसेवा कार्य दुनिया को चकित करते हैं। इस कारण से चर्च ऑफ गॉड को कई अलग अलग राष्ट्रपति पुरस्कार प्राप्त हुए हैं, जैसे स्वयंसेवा के लिए इंग्लैंड की रानी का पुरस्कार, कोरिया में तीन अलग अलग राष्ट्रपति प्रमाण पत्र और अमेरिकी राष्ट्रपतियों का स्वयंसेवा पुरस्कार। लेकिन ये पुरस्कार चर्च ऑफ गॉड की सबसे बड़ी सफलता की तुलना में केवल एक छोटी सी सफलता है। बिल गेट्स ने कहा कि उन्होंने अपने सलाहकार बफे से जो एक चीज़ सीखी, वो ये थी कि समय कितना कीमती है। आपके पास कितना भी पैसा क्यों न हो, आप समय नहीं खरीद सकते। हम सभी के पास 24 घंटे का दिन होता है, है ना? यहाँ तक कि सबसे अमीर लोग भी अपने जीवन में एक साल नहीं जोड़ सकते। लेकिन हम, परमेश्वर की संतान, से अनंत जीवन और स्वर्ग के अनंत राज्य में प्रवेश करने का वादा किया गया है, जहां न कोई मृत्यु है, न कोई शोक, न कोई विलाप और न ही कोई पीड़ा है। हमारी सभी उपलब्धियों में ये वास्तव में सबसे बड़ी सफलता है, है ना? निश्चित रूप से चर्च ऑफ गॉड में एक सलाहकार है जिन्होंने इसे इतना सफल बनाया है। क्योंकि मेमना जो सिंहासन के बीच में है उनकी रखवाली करेगा और उन्हें जीवन रूपी जल के सोतों के पास ले जाया करेगा। मेमना उनकी रखवाली करेगा और उन्हें ले जाया करेगा। क्या इसका मतलब यह नहीं है कि परमेश्वर उनके सलाहकार होंगे? यशायाह ने भी यह भविष्यवाणी की कि परमेश्वर हमारे सलाहकार होंगे। तेरे सब लड़के यहोवा के सिखलाए हुए होंगे और उनको बड़ी शांति मिलेगी। एक सलाहकार एक शिक्षक है। यह एक और भविष्यवाणी है जो दिखाती है कि परमेश्वर हमारे सलाहकार होंगे। फिर इतने सारे ईसाई चर्च कैसे सफल नहीं होते, भले ही वे परमेश्वर पर विश्वास करते हैं? यशायाह में तेरे लड़के वे किसे संकेत करते हैं? जब हम पिछली आयतों को पढ़ते हैं तो हमें एहसास होता है कि यहाँ तेरे लड़के यरूशलेम नगर की संतानों को संकेत करते हैं। तब यरूशलेम किसे संकेत करती हैं? पर ऊपर की यरूशलेम स्वतंत्र है और वो हमारी माता है। यरूशलेम की वास्तविकता हमारी स्वर्गीय माता है। उसकी संतानें वे हैं जो स्वर्ग के राज्य में प्रवेश करने में वास्तव में सफल होंगे।
आज चर्च ऑफ गॉड एकमात्र चर्च है जो माता परमेश्वर में विश्वास करता है।
The Church of God is the only church today which believes in God the Mother. Our Heavenly Mother, who dwells with us today, is the mentor of the Church of God.
हमारी स्वर्गीय माता, जो आज हमारे साथ निवास करती हैं, चर्च ऑफ गॉड की सलाहकार हैं।
For this reason, the Church of God is successful in everything they do.
इस कारण से चर्च ऑफ गॉड अपने हर काम में सफल होता है।
Just like a physical mother devotes herself to playing the role of a mentor for her child, our Heavenly Mother does the same.
जिस तरह एक शारीरिक माता अपने बच्चे के लिए एक सलाहकार की भूमिका निभाने के लिए खुद को समर्पित करती है, उसी तरह हमारी स्वर्गीय माता भी ऐसा ही करती है।
Our Heavenly Mother has led the Church of God, which began small and humble, to success.
हमारी स्वर्गीय माता ने चर्च ऑफ गॉड का सफलता की ओर नेतृत्व किया है, जो छोटे और विनम्र से शुरू हुआ। चर्च ऑफ गॉड के सदस्य विभिन्न प्रकार की स्वयंसेवाओं के साथ अपने पड़ोसियों की सेवा करते हैं, लेकिन उनके लिए उनकी सबसे बड़ी इच्छा अंतिम सफलता प्राप्त करना है।
Their, the members of the Church of God serve their neighbors with a variety of volunteer services. But their biggest wish for them is to have the ultimate success. For this reason, the Church of God strives to preach to 7 billion people to shine the love of our Heavenly Mother, whose only wish is that everyone will enter the kingdom of heaven.
इस कारण से चर्च ऑफ गॉड हमारी स्वर्गीय माता के प्रेम को चमकाने के लिए सात अरब लोगों को प्रचार करने का प्रयास करता है, जिनकी एकमात्र इच्छा यह है कि सभी स्वर्ग के राज्य में प्रवेश करें।
Through this presentation, I hope you all were able to find a concrete answer to who your mentor is.
इस प्रस्तुति के माध्यम से मुझे आशा है कि आप सभी इस बात का ठोस उत्तर खोजने में सक्षम थे कि आपका सलाहकार कौन है।
With this, I would like to end my presentation.
इसी के साथ मैं अपनी प्रस्तुति समाप्त करना चाहूँगा। मैं स्वर्गीय पिता और स्वर्गीय माता को सभी आदर, महिमा और अनंत धन्यवाद देता हूँ, जो मेरे सलाहकार हैं।
I give all honor, glory, and everlasting thanks to our Heavenly Father and our Heavenly Mother, who are my mentors.
आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you very much.